2016 में राहुल गांधी ने hasdev अरण्य के ऊपर एक वादा किया था कि अगर उनकी सरकार हमारे छत्तीसगढ़ के अंदर आएगी तो वो hasdev को किसी भी हालत में कटने नहीं देंगे। नमस्कार, मेरा नाम है रोहन पटेल। तो आज थंबनेल देख के आपको पता ही चल गया होगा कि हम किस टॉपिक में आज बात करेंगे। तो बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए मैं आपका लंग्स निकाल लूँ तो आप जिंदा रह पाएंगे? ऑब्वियसली नहीं। ऐसा ही छत्तीसगढ़ के लोगों के साथ हो रहा है। और अभी ज़्यादातर लोग बोलेंगे अरे छत्तीसगढ़ के लोगों के साथ हो रहा है, हमको क्या। लेकिन आपने एक कहावत तो ज़रूर सुनी होगी कि अगर नाव एक साइड छेद रहा तो पूरी नाव डूब जाती है। वैसे ये इंडिया के साथ होगा क्योंकि यहाँ दो लाख से भी ज़्यादा पेड़ बसे हैं। छत्तीसगढ़ राज्य ने hasdev अरण्य में बसे परसा ब्लॉक के इस पूरे जंगल को काटने की मंजूरी 6 अप्रैल 2022 को दे दी है आधिकारिक रूप से। जो भारत देश अपने यहाँ के जंगल को बचाने के लिए नए नए स्कीम निकाल रहे, पेड़ लगा रहे, वहीं भारत देश आखिर क्यों इसको मंजूरी दे दिया है। अगर ऐसा ही चलता रहा तो हमारा शहर, आपका शहर दिल्ली जैसे हाल हो जाएगा। वहाँ का आपको डिग्री और पॉल्यूशन के बारे में पता ही होगा। जो हमारा अभी का शहर फ्रेश है वो नहीं रहेगा। hasdev अरण्य को मध्य भारत का फेफड़ा भी कहा जाता है, जिसे कॉरपोरेटर के मुनाफे के लिए काट दिया जा रहा है। 6 अप्रैल के मंजूरी के बाद यहाँ को काटने का नियम आ गया था। कुछ दिनों पहले यहाँ के निवासी hasdev को बचाने के लिए 300 किलोमीटर दूरी पार करके रायपुर गए थे, लेकिन छत्तीसगढ़ के सीएम मिस्टर भूपेश बघेल जी ने इनकी बात को सुनने से इनकारी कर दिया। ना इसके ऊपर कोई ऑब्जेक्शन उठाए, ना कुछ नहीं। जो 300 किलोमीटर यहाँ के आदमी लोग चले थे, क्या मतलब हुआ उसका? बताइए, छत्तीसगढ़ के सीएम ने उनकी बातों पे ध्यान क्यों नहीं दिया? क्या वो इंसान नहीं है क्या? क्या उनकी ज़िंदगी नहीं है? जो 300 किलोमीटर दूर कम लग रहा है क्या आपको? वो भी पैदल चल के गए थे। कुछ तो सुनना था उनके बारे में। अब गवर्नमेंट बोलेगी राजस्थान को तो बिजली की आवश्यकता है, इसीलिए हम इसको मंजूरी दे दिए हैं। लेकिन बिजली की आवश्यकता कौन से राज्य को नहीं है? अभी के डेट में सोलर पावर एक से एक न्यू टेक्नोलॉजी आ गया है। तो मेरा आपसे बस ये कहना है कि hasdev को बचा लीजिए, क्योंकि दो लाख पेड़ हैं यहाँ, और दो लाख यानी दो लाख ज़िंदगी। उससे पहले 2016 में राहुल गांधी ने स्वयं hasdev अरण्य में जाकर वहां के सामुदायिक लोगों से वादा किया था कि अगर उनकी सरकार छत्तीसगढ़ के अंदर आ जाएगी तो वो किसी न किसी हालत से भी उसको कटने से बचाएंगे। क्या आप वो अपना वादा भूल गए हैं मिस्टर राहुल गांधी जी? मैं आपको याद करा दे रहा हूँ, मैं तो छोटा बच्चा हूँ, मेरे को याद है, लेकिन आप भूल गए हैं क्या? चलो आपको याद तो आ रहा होगा इन लोग का दर्द सुन के, लेकिन आपको याद नहीं आ रहा है क्या इन लोग का दर्द सुन के? पूरे न्यूज़ में चला है hasdev के ऊपर ये बात, लेकिन आपको पता ही नहीं चला है क्या? क्या भूल गए अपना वादा? वहाँ के वन्य जीवों का क्या होगा और वहाँ के बसे लोगों का क्या होगा? मेरा आपसे इतना निवेदन है कि इस वीडियो को इतना शेयर करें कि हमारे छत्तीसगढ़ के समस्त नेताओं प्लस हमारे इंडिया के समस्त नेताओं और वहाँ के लोगों को तक ये बात पहुँच जाए hasdev के ऊपर।
मेरा आपसे बस इतना ही गुजारिश है। तो अगर पेड़ ही नहीं रहेगा तो हमारी ज़िंदगी कैसे चलेगी? मेरा आपसे इतना निवेदन है कि इस वीडियो को लाइक ना करें तो ना करें, लेकिन शेयर ज़रूर करें। हाथ जोड़ से के निवेदन है आपसे। धन्यवाद।